नमस्कार दोस्तो, स्वागत है आपका हमारे चैनल फिल्मी वानी 2.0 पर जहां आपको बॉलिवूड एक्टर से रिलेटेड इसी तरह के वीडियोज देखने को मिलते रहेंगे सो अगर आप बॉलिवूड टॉपिक्स पर इसी तरह के वीडियोज देखना चाहते हैं तो हमारे नए चैनल फिल्मी वानी 2.0 को भी जरूर सस्क्राइब करें दोस्तो फिल्म लाइन में ऐसा बहुत कम देखने को मिलता है कि किसी एक्टर के केरियर में कभी डाउन फॉल आया ही ना हो कभी ना कभी किसी हिरो का केरियर लड़ खड़ा तो जाता ही है मगर Mr. Perfectness आमिर खान एक ऐसे अबनेता है जिनके केरेड में एक लंबा बुरा दोर देखने को नहीं मिला हाला कि सुरुआत में इन्हें समनने में थोड़ा टाइम लगा जरूर वैसे एक दो फिल्में तो उपर नीचे हो ही जाती है मगर आमिर खान को इंडस्टी में आज 30 साल से भी ज़्यादा हो चुके है लेकिन जब से इन्होंने एक हीरो के तोर पर सफलता पाई है तब से लेकर अभी तक आमिर खान लीग में पूरी तरह से बने हुए है और कभी भी इनके लिए ऐसा नहीं कहा गया कि आमिर खान इस समय अपने केरियर के बुरे दौर से गुजर रहे है आमिर खान इंडस्टी के मोस्ट इंटेलिएंट एक्टर है इन्होंने अपनी फिल्मों से हमेशा कुछ अलग और नया ट्राई किया जिसके चलते इनने तब से लेकर अब तक सफलता मिलती आई है हाला कि इतना जरूर कह सकते हैं कि केरियर के किसी भी फेस में इस पेसली 90 एक दसक में इनने कभी लिए नमबर बन सूपर स्टार नहीं माना गया 90 के दसक में बड़े स्टार की लिष्ट में इनकी गिंती तो जरूर होती थी लेकिन सारुक खान और सनी दियोल की तरह इनने केरियर के उस फेस में बहुत बड़ा सूपर स्टार नहीं माना गया और नाही इनकी तगड़ी फैन फॉलिंग थी आखिरकार इधर गजनी, थ्री इडियेट और पीके वाले फेस में इनने फाइनली बिगेस सूपर स्टार मान लिया गया अच्छा 90 दसक में इतना जरूर था कि आमिर खान अपनी फिल्मों को लेकर बड़े-बड़े एक्टर्स की फिल्मों से क्लैस कराने से भी पीछे नहीं अड़ते और इनकी फिल्में अपने कंटेंट के दम पर तब भी चल जाया करती थी और आज भी इनकी फिल्में अपने कंटेंट के दम पर ही चलती है कई बार तो इनकी फिल्मों का क्लैस सनी दियोल जैसे 90 दसक के बड़े हीरो से भी हुआ दिल वर्सस घायल, राजा हिंदुस्तानी वर्सस घातक और लगान वर्सस गदर हर बार आमिर खान की फिल्में अपने कंटेंट के दम पर चल जाती आमिर खान ने खुद एडमिट किया था कि जब उनकी फिल्म लगान का क्लैस गदर से हो रहा था तब सबको यही लगा था कि लगान नहीं चलेगी मगर तब भी ये फिल्म चली ये classes industry के most successful classes माने जाते हैं दोस्तो आज आमिर खान अपने कुछ बयानों के चलते और तलाग जैसी चीजों की वज़ा से लोगों के गुस्से का बुरी तरा से सिकार है या हम उस जोन में ना जाते हुए सिर्फ और सिर्फ उनके फिल्मी केरेर पर ही चर्चा करेंगे जानेंगे कि वो क्या factor है जिसके चलते आमिर खान बॉक्स आफिस पर हमेशा एक सफल हीरो के तौर पर ही गिने जाते रहे वो क्या समझदारियां रही जो industry के बाकी actors को आमिर खान से सीखना चाहिए तो दोस्तों चैनल को सस्क्राइब करके वीडियो के साथ बने रहें दोस्तों आमिर खान दिक्कष डिरेक्टर, रैटर और प्रोडूसर नासिर खान के भतीजे रहे जिसके चलते इनकी सुरुआत उन्हें की फिल्म में असिस्टन डिरेक्टर के तौर पर हुई इन्होंने जबढ़ जस्त और मंजिल मंजिल जैसी फिल्मों में असिस्टन डिरेक्टर के तौर पर काम किया वहीं ये यादों की बारात और मधोट जैसी फिल्मों में एजन चाइल्ड आर्टिस भी नज़र आए फाइनली आमिर खान ने साल 1988 के फिल्म कायामत से कायामत तक में बताओ लीड हीरो अपना डेब्यू किया इस फिल्म को नासिर खान ने प्रोड्यूस किया और उनके बेटे मनसूर खान ने फिल्म को डेरेट किया फिल्म रिलीज होई और रिलीज के साथी ये फिल्म ब्लॉक्बस्टर हो गई रातो रात आमिर खान और जुही चावला को एक ही फिल्म से सूपर हिस्टाड़म मिल गया इस म्यूजिकल रोमेंटिक फिल्म ने बॉक्स आफिस को पूरी तरह से कैप्चर कर लिया साथी साथ फिल्म के गानों ने टीवी से लेका रेडियो तक धूम मचा के रखा था फिल्म उस साल की वन अब दा हाईस्ट गॉसर फिल्म रही साथी साथ फिल्म का म्यूजिक अलबम उस साल का बेस्ट सेलिंग म्यूजिक अलबम था इस एक फिल्म की सफलता से आमिर खान के सितारे बुलंदियों पर आ चुके थे और एक के बाद एक इन्हें कई फिल्मों के ओफर आने लगे हाला कि इसके बाद इनकी कई फिल्में लाइन से फ्लॉप हुई और तुम मेरे हो जैसी फिल्में बॉक्स आफिस पर डिजाश्टर हैं ऐसा लगने लगा कि मानो आमिर खान वन मोवी वंडर बनकर रह जाएंगे फिर साल 1990 की फिल्म दिल ने इन्हें सहारा दिया दिल बॉक्स आफिस पर बहुत बड़ी ब्लॉक्बश्टर ही इस फिल्म के बाद भी इनकी तीन-चार फिल्म में बॉक्स आफिस पर फ्लॉप थी लेकिन अब तक आमिर खान खुद को एजन एक्टर प्रूफ कर चुके थे और यह अपना केरियर भी स्वाल ले गए इसके बाद दिल है कि मानता नहीं जो जीता वही सिकंदर और हम है राही प्यार के जैसी फिल्मों से इन्होंने अपनी पकड़ और मजबूत बना ली फिर रंगीला, राजा हिंदुस्तानी, इस्क, गुलाम और सरफ्रोज जैसी फिल्मों से ये काम्याबी की सीड़िया चड़ते गए आमिर खान 90 दसक में एक रोमेंटिक हीरो बनकर उब रहे हाला कि सरफ्रोज, अर्थ और बाजी जैसी फिल्मों में इनकी पर्फॉमन्स को भी काफी ज़्यादा पसंद किया गया इस तरह आमिर खान ने अपनी मजबूत पहचान बनाई फिर अर्ली 2000 से आमिर खान अपने फुल फॉम में आ गए चलिए अब जानते हैं कि आमिर खान ने वो क्या समझदारियां दिखाई जिसके चलते उनको एक लंबा सकसफुल करियर नसीब हुआ दोस्तों आमिर खान, सारुक खान और सल्मान खान इन तीनों खान के बीच हमेशा से ही कंपरजन चलता रहा S.R.K. तो रोमेंस के किंग कहे ही जाते थे वहीं आमिर और सल्मान भी एक टाइम तक रोमेंटिक ड्रामा फिल्मों में ही नजर आते थे 90 के दसक में आमिर खान की गिंती भी एक बड़े सकसफुल रोमेंटिक हीरो के तौर पर होती थी इनके हिस्से भी कयामत से कयामत तक दिल, दिल है की मानता नहीं, हम है राही प्यार के, अकेले हम, अकेले तुम और मन जैसी बैतरिन फिल्मे थी लेकिन आमिर खान ने यहां अच्छा ये किया कि early 2000 के बाद ये पूरी तरह से content oriented फिल्मों की और सिफ्ट हो गए सायद मेला फिल्म के failure ने इन्हे content movies की और सिफ्ट किया, अब आमिर अलग-अलग तरह के लीक से हटकर फिल्मों में नजर आते हर फिल्म अपने से different और फिल्म की सफलता आमिर का content पर विश्वास बढ़ाता गया इन्ही content driven फिल्मों के दम पर आमिर खान उस समय भी अपनी पकड़ पूरी तरह से मजबूत बनाए हुए थे जब सल्मान को मासेज में सफलता मिली और सारुक खान की romantic फिल्में चलना बंद हो गई आमिर खान के variety भरे content पर public का हमेशा भरोसा बना रहा यहां हमने देखा कि आमिर खान जो अपने काम में variation लेकर आए साती साथ script selection पर जो बारीकी से काम किया उसके चलते आमिर खान को लगातर सफलता मिलती गई second reason है dedication आमिर खान को लोग Mr. Perfectness भी कहते हैं वे साल में सिर्फ एक फिल्म में काम करते हैं और अपना पूरा 100% dedication सिर्फ उसी फिल्म को देते हैं किर्दार के हिसाब से वजन बढ़ाते हैं वजन घटाते हैं पूरा उस किर्दार में घुष जाते हैं मंगल पांडे रंगदे बसंती गजनी और थ्री इडियट से लेकर दंगल तक आमिर खान ने हर फिल्म के रोल में नसर आते और साल में सिर्फ एक ही फिल्म करते लोगों को इनकी फिल्मों का हमेशा से बेसबरी से इंतजार रहता किसी भी एक्टर की फिल्म मिस हो जाये लेकिन कोई भी आमिर खान की फिल्म को मिस नहीं करता क्योंकि लोगों को इनके सब्जेक्ट पर पूरा भरो दी जाती है दिल चाहता है तारे जमीन पर थ्री एडियेट और सीक्रेट सूपर स्टार इसके अच्छे एक्जांपल है वे फिल्म इंडस्ट्री और फिल्मेकिंग को काफी अच्छे से समझते हैं वे ज्यादा एक्ष्रीन पर दिखने की बजाए साथी एक्टर्स को बराबर इसपेस देते हैं जिससे फिल्म की खुबसूरती बढ़ती है और फिल्म बॉक्स आफिस पर अच्छा परफॉर्म करती है आमिर खान को काफी बारीकी से समझते हैं परिवार के कई सदद से नामी डिरेक्टर है और यही काबलियत आमिर खान को विरासत में मिली इनकी कई फिल्में अपने से आगे की समय थी बले ही वो फिल्में उस समय नहीं चली लेकिन आज उन फिल्मों को कल्ट फॉलॉइंग मिली हुई है दोस्तों आमिर खान एक इंटेलिजेंट और विजर्णी अभनेता है जो अच्छे सिनेमा की परिभासा काफी अच्छे स फिल्म के हर डिपार्टमेंट और छोटे बले एक्टर को बराबर इस प्रेज देना फिल्म के लिए किसी भी चैलेंज को एकसेप्ट करना चाहे वेट गेन करना हो या फिर वेट कम करना हर फिल्म में अपना हंडेट परशन देना और साल में सिर्फ एक फिल्म रिलीज करना जिससे लोग इनको देखने के लिए तो तरसेंगे ही सौ सुनार की एक लुहार की वाला सिनेरियो इन पर पूरी तरह से फिट बैठता है 2008 की गजनी ब्लोगबस्टर है 2009 की थ्री एडिट आल टाइम ब्लोगबस्टर है धोम थ्री ब्लोगबस्टर है पीके ओल टाइम ब्लोगबस्टर है सीक्रेट सुपर स्टार भी ब्लोगबस्टर है किसी भी एक्टर ने लाइन से इतनी ब्लोगबस्टर फिल्मे नहीं दी होंगी ये सब आमिर खान के इंटेलिजेंस का कमाल है हाला कि ठक्स अफ हिंदुस्तान एक exceptional example जरूर है लेकिन मुझे पूरा भरोसा है कि ये लाल सिंग चड़ा से अपनी एक तगली वापसी करेंगे यही सब वज़ा है जिसके चलते आमिर खान अभी भी बॉक्स आफिस पर राज करते हैं तो दोस्तों ये रहा आमिर खान पर हमारा एक डेडिकेटेड वीडियो आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा आप नीचे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं साती साथ नेक्स्ट अब आपके सेक्टर पर वीडियो देखना चाहते हैं ये भी हमें नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज लाइक करें, कमेंट करें और मेरे चैनल को सस्क्राइब करें आपका बहुत बहुत धन्यवाद